दोस्तों आप सभी से नमस्कार आप देख रहे हैं अब फरिदाबाद नियूज मैं धर्वेंदर प्रताप सिंग आप लोग इसे माल गाड़ी समझेंगे जो रेलवे ट्रेक पर माल गाड़ी चलती है आपको वैसा ही नजारा रोड पर दिख रहा है आप लोग देख रहे हैं और अभी जो खबर मिली है कि ये बिजली के तारों से टकरा गई और एक आदमी जूलस गया उसको चोट आ गई उसको अस्पटाल भेजा गया है तो मैं आपको दिखाऊंगा ये रिफाइनरी का टैंक और ये माल गाड़ी भी दिखाऊंगा देखिए आपको लगेगा भाई टायर ही टायर है और बहुत लंबी माल गाड़ी है जो रोड पर चलती है इधर से दिखाएंगा हमारे कैमरा मैन देख सकते हैं दोस्तों कितने टायर है मैं टायर गिनूँगा एक साइड में एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दज ग्यारा बारा तेरह टायर है और एक साइड में दो दो टायर है आप लोग समझ सकते हैं और इधर देखिए भाई मैं तो कहूंगा भाई इसमें कम से कम सव ग 2Am नबर प्लेय के तारों से कहां पर टकराई है आगे की तरफ चलते है है यहां पर बहुत सारी लोग है मिसें बादशीत भी करेंगे देख सकते हैं बहिए ऐसा लग रहा है कि किसी अलग दुनिया में आ गये हैं बहिए राम- करेंगे राशन कहां गया रजन अच्छा रज cert करेंगे देखिए इन्होंने भड़िये इन्होंने खाने पीने का इंतिजाम भी कर रखा है भरतन वगरा भाणे वगरा यहां पर रखे हैं सिलेंडर वगरा सब रखा है सोने का भी इंतिजाम है भाई ऐसा लग रहा है किसी अलग ही दुनिया में आ गए है अच्छा इसका नमबर भी यहाँ पर लिखा हुआ दिखाई दे रहा है यह देखिए नमबर प्लेट है भाई नमबर प्लेट दिखाई है हमारे कैमरामेन यह जी जे वन टू एजेड एट सिक्स फाइप एट इसका नमबर है तो नमबर भी आगया भाई बहुत वजनदार चीजों को यह गाड़ी खीच रही है पता नहीं कितना पाउरफुल इंजन इसमें लगा होगा तो बहुत सारी चीजे मैं आपको बताने वाला हूँ आज और यह भी बताऊंगा यह बिजली के तारों से कहां पर ठक करा ही जाता हो गठी के भाई साब बढ़िया अच्छा दिया आप धूंडते हैं कुछ लोगों को जो जानकारी देंगे आखिर यह बिजली के तारों से कहां पर ठक राया और इसको किस तरह से लोग मैनेज करते हैं अच्छा जो हमें सूचना मिली कि दो तीन लोग जुलस यहां पर बहुत सारे जूते दिख रहे हैं आपको मुझे लगता यह उन्हीं लोगों के होंगे जो जुलसे हैं दिखाऊ भाई कैमरामेन यह कई जूते यहां पर दिखाई पड़ रहे हैं आई यह भाईया कहरे हमारी भी वीडियो बनाओ हां क्या हो गया आप यहरान हो र तारों से टकरा गई तार भी तूड़ गया कुछ लोग अभी दिखाई दे रहे थे वो शायद चले गए तो जो हमें सूचना मिली हैं हम आपको बताएंगे कोई महभूब नाम का लड़का है तो घायल हुआ जिसको अस्पताल भेजा गया है तो रज्जन जानकारी दे आजा भाई तुम बहुत खास आजमी हो इतना बड़ा ट्राला लेके गूम रहे हो अचा जो हमें सूचना मिली कितारों से कहीं टाश हो गई हो गया अब पहरें दो-तीन लोग गया नोग तो कितने लोग गया हुए है वहाँ एक आदमी महभू आ यहां तक पहुंचने में कितने महीने लगे आपको बंप लोग प्रशन मिलती है तब ही चलते हैं अच्छा जो रास्ते में बिजली की तारें आती है उसको किस तरह अठाते हो आप लोग और बंबू से उठाना पड़ता है तो आज नहीं उठा प लाइन बंद है इसलिए बंद उठा अच्छा जब भी यह गाड़ी आप निकालते हो लाइन बंद करवा देते हो बिजली कटवा देते हो आप लोग उसके बाद बंबू से तारों को उठा के धीरे-धीरे करके पास होते हो अच्छा आज जो बिजली वाला बोला कि लाइन का पर दी हमने पावर नहीं आप निकाल सकते हो लेकिन उसमें पावर थी और आदमी कहीं टर्श कर लिया उसको और गया लोग गया ऐसी जानकारी मिली हाँ महभूव नाम है उसका हाँ अच्छा लिए तो आप लोग यहीं बनाते खाते हो हाँ आरी ब्योस्था यही है तो चा किलोमेटर है एक यार पास में और जाना कहा है भाईया पारिके सम緩 तो पहुत है नाम बता है आप ने अपन रहां रहा.... रहान रहान चलो भाई बहुत मेहनत काम है आपका यह दुरगटना तो होई जाती है लेकिन लोग हैरान हो रहे होंगे हाँ भाई आजाओ आप भी हैरान हो रहे होगे इसको देखके कभी देखा इस तरह हैं भाई या गाड़ी वाले हो क्या अच्छा आइए थोड़ा उधर चलते हैं उधर से आपको बताएंगे क्योंकि यहां से विजुल हमने आपको दिखा दिया है कि किस तरह से यह ट्राला जिसको एक्सल बोलते हैं एक्सल बोलते हैं एक्सल बहुत सारे लोग को समझ में नहीं आएगा बहुत सारे लोग ट्रक भी बोल सकते हैं ट्राला भी ब प्राइवेट लिम्टेड इस पे लिखा हुआ है और भी बहुत सारी चीजे लिखी पड़ी है तो आप लोग देख रहे हैं यह माल गाड़ी जो है चार महिने में यहां तक पहुंची आप लोग समझ सकते हैं बल्लब गड़ से और यह रिफाइनेरी के टैंक होता है यहीं प और बनाओ नाम बता दो अपना नाम बता दो बता रहा हुँ सब मेरी वीडियो बना रहे कभी देखा होगा मुझे अच्छा इधर आपके बनाओ थोड़ा सामें रिपोर्ट दिखाद लें दो आराम से बनाओ तो देख सकते हैं दोस्तों अभी जो जानकारी मिली है वही हम अब को बता दिया है देखते हैं आगे क्या होता है और जब भी इस तरह के जो जिसको बोलते हैं ट्राला बोले एक्सेल बोले जब भी ले जाना हो तो विजली भीवाग वाले थोड़ा ध्यान रखें जैसा की कह रहे थे लाइन कटवा दी लेकिन वो लाइन गटी नहीं थी उसमें करंट आ रहा था और जिसकी वैसे दुर्गटना हुई और आगे कह रहे हैं कि नेक पुर्मोड पर तार वगरा भी तूड़ गया है तो उसको भी जोड़ा जाए और इस तरह की दुर्गटना को रोका जाए आगे जो भी अब बेठ होगी आपको बताएंगे जो भी है फरिदाबाद नेउसे धरबंदर प्रताप सिंग नमस्कार